दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार परिवहन विभाग ने दी बड़ी राहत, चालक अब परमिट के लिए बीस जून तक कर सकेंगे आवेदन। जी हां, बिहार परिवहन विभाग ने परमिट के आवेदन की तारीख बढ़ा दी है। बिहार से पश्चिम बंगाल और बिहार से छत्तीसगढ़ के बीच वाहनों के परमिट के लिए अब बीस जून तक आवेदन किया जा सकता है। पहले यह तारीख तीस अप्रैल ही थी। उप परिवहन आयुक्त ने इस बाबत निर्देश जारी कर दिया है। इससे बड़ी संख्या में लोगों को लाभ मिलेगा। अगली बड़ी खबर, राज्य में किताबें खरीदने को प्रारंभिक स्कूल के बच्चों को जल्द मिलेगी राशि। जी हां, शिक्षक नियोजन के उलझे पेच के सुलझ जाने के बाद राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने अब अपना ध्यान शैक्षणिक सत्र आरंभ होने के दो माह बाद भी बच्चों के पास पाठ्य पुस्तकें नहीं होने की समस्या के समाधान पर केंद्रित कर दिया है। राज्य के सरकारी स्कूलों की पहली से आठवीं तक की कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों को किताब क्रय की राशि देने की तैयारी आरंभ हो गई है। एक करोड़ अड़सठ लाख बच्चे सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में हैं जिन्हें पैसे मिलेंगे। पिछले साल किताब खरीदने के लिए बच्चों को पाँच सौ चौंतीस करोड़ दिए गए थे। आपको बता दें कि बिहार में पिछले तीन साल से सभी नामांकित बच्चों को किताब क्रय की राशि उनके खाते में दी जा रही है। पहली से पाँचवीं तक के हर एक बच्चों को ढाई सौ और छठी से आठवीं के बच्चों को चार सौ रुपये दिए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर, अब जल्द निजी अस्पतालों में भी लगेगी कोरोना वैक्सीन, कीमत पर सरकार कर रही है बात। जी हां, राज्य में स्लॉट बुकिंग को लेकर परेशानी झेल रहे लोगों के लिए राहत की बात है। उनके लिए जल्द ही निजी अस्पतालों में भी टीकाकरण शुरू करने की तैयारी चल रही है। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आयुष्मान भारत से जुड़े चुनिंदा अस्पताल व जिले के बड़े अस्पतालों में कोविड टीका उपलब्ध हो पाएगा। हालांकि निजी अस्पताल में टीके का शुल्क देना पड़ेगा। राज्य सरकार ने कोविड टीकाकरण का दायरा बढ़ाने की तैयारी शुरू कर दी है। अगले चरण में निजी अस्पतालों में भी टीकाकरण हो सकेगा। इसके लिए सूबे के प्रत्येक जिले में आयुष्मान भारत से पैनल अस्पतालों के साथ ही बड़े निजी अस्पतालों के बीच पहल चल रही है। अगली बड़ी खबर, ग्रामीणों के लिए मॉडल नागरिक चार्टर जारी। बिहार के पंचायतों में तय समय के अंदर अब मिलेगा कई सेवाओं का लाभ। जी हां, ग्रामीणों को उनकी पंचायत में ही कई तरह की सेवाओं का लाभ निर्धारित समय पर मिल जाएगा। किसी को मनरेगा का जॉब कार्ड बनवाना हो, हैंडपंप की मरम्मत करानी हो या वृद्ध विधवा या दिव्यांगता प्रमाण पत्र लेने जैसी सुविधाएं ग्राम पंचायतें में ही उपलब्ध करा दी जाएगी। इसको लेकर केंद्रीय पंचायत राज मंत्रालय ने ग्राम पंचायत के लिए मॉडल नागरिक चार्टर जारी किया है। आपको बता दें कि सरकार द्वारा तैयार किए गए मॉडल नागरिक चार्टर में प्रमाण पत्र, लाइसेंस, अनुमति प्रदान करने से लेकर विकास संबंधी कार्य, सार्वजनिक स्वास्थ्य, कराधान, स्ट्रीट लाइट, सामुदायिक संपत्ति, कल्याणकारी योजना और कनेक्टिविटी जैसी सेवाओं के लिए पूरा ब्यौरा तैयार किया गया है।
कोई भी ग्रामीण अब आवेदन पत्र देकर तीन दिनों के अंदर जन्म, मृत्यु, विवाह व संपत्ति के स्वामित्व का प्रमाण पत्र हासिल कर सकता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में ओवरलोडेड गाड़ियों की अब ऑन स्पॉट होगी जांच, लाल बत्ती जलने से मिलेगी जानकारी, तैयारी में जुटा परिवहन विभाग। जी हां, राज्य भर में ओवरलोडेड गाड़ियों की जांच ऑन स्पॉट होगी। इसके लिए परिवहन विभाग अगले माह तक बीस पोर्टेबल व पेड की खरीद करेगी। यह सभी मशीनें कंप्यूटर से जुड़ी होगी, जिससे कभी भी किसी भी जगह पर ले जाया जा सकता है। इस मशीन की खरीद के बाद ओवरलोडेड गाड़ियों पर और सख्ती बढ़ जाएगी। अधिकारियों के मुताबिक यह मशीन मोबाइल के तर्ज पर काम करेगी और इसकी निगरानी मुख्यालय से भी करना आसान होगा। साथ ही उन्होंने बताया कि मशीन खरीद के बाद विभाग ओवरलोडिंग गाड़ियों को पकड़ने के लिए अभियान तेजी से चलाएगा। एन एच व एस एच पर गाड़ियों को पकड़ने में पोर्टेबल वे पेड मशीनों सहयोग होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के इन कर्मचारियों को हटाएगी नीतीश सरकार, आदेश जारी, ट्रेनिंग के बाद परीक्षा में दस से कम नंबर आए तो जाएगी नौकरी। जी हां, नवनियोजित आमीन और प्रखंडों में बनने वाले आधुनिक अभिलेखागारों को लेकर सरकार ने कड़ा रुख अख्तियार कर दिया है। ट्रेनिंग के बाद ली गई परीक्षा में किसी आमीन को दस प्रतिशत से कम नंबर आएगा तो उनकी नौकरी जाएगी। साथ ही जिन जिलों में आधुनिक रिकॉर्ड रूम बनने में देरी होगी वहां के अधिकारियों को do letter दिया जाएगा। अपर मुख्य सचिव ने प्रशिक्षण के बाद हुई परीक्षा में खराब प्रदर्शन करने वाले आमीनों को कारण बताओ नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है। विभाग के निदेशक जय सिंह ने बताया कि चालीस फीसदी से कम अंक लाने वाले अमीनों की संख्या पचहत्तर है। इन सभी से स्पष्टीकरण मांगा जा रहा है। दस प्रतिशत से कम अंक लाने वाले अमीनों को नोटिस देकर पद से हटाने की कार्रवाई की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के यात्रियों के लिए बड़ी खबर, मुंबई और गुजरात जाने के लिए बीस ट्रेनों को चलाने का ऐलान। जी हां, कोरोना काल में ट्रेनों की कमी के कारण मुसीबतों का सामना कर रहे बिहार के यात्रियों के लिए बड़ी राहत की खबर है। ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने बीस ट्रेनों के फेरों में वृद्धि करने का ऐलान कर दिया है। ये ट्रेनें बिहार से मुंबई, गुजरात, यू पी और एम पी के कई स्टेशनों को जाएगी। यात्रियों को जरूरत और अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए रेलवे ने एक बार फिर से इन ट्रेनों की सेवाओं को बढ़ाने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि जिन ट्रेनों को चलाने का ऐलान किया गया है उसमें Bandra terminal Barauni express, Udhna Danapur special train, Mumbai central Samastipur special train, Bhagalpur Mumbai central special train, Bandra terminus Danapur special train, Ahmedabad Samastipur special train, Danapur Vadodara special train, Okha Guwahati special train, Rajkot Samastipur special train और समस्तीपुर राजकोट स्पेशल ट्रेन शामिल है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में थमी कोरोना की रफ्तार, नौ सौ बीस नए संक्रमित मिले, संक्रमण दर घटकर पॉइंट अठासी हुई। जी हां, पिछले चौबीस घंटे में बिहार में नौ सौ बीस नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई है। वहीं पिछले चौबीस घंटे में एक लाख आठ हजार नौ सौ तैंतीस सैंपल की जांच की गई है। राज्य में संक्रमण दर दशमलव चौरासी फीसदी रही है। सभी अड़तीस जिलों में सौ से कम नए संक्रमित मिले हैं। एक दिन पूर्व राज्य में एक हजार सात नए संक्रमित मिले थे, जबकि संक्रमण दर दशमलव अठासी फीसदी थी। दूसरी ओर एक दिन पूर्व संक्रमित के स्वस्थ होने की दर संतानवे दशमलव नब्बे फीसदी थी। राज्य के पंद्रह जिलों में दस से कम नए संक्रमित की पहचान हुई है, जिसमें अरवल में आठ, औरंगाबाद में नौ, बांका में चार, भोजपुर में नौ, बक्सर में सात, जमुई में आठ, जहानाबाद में एक, कैमूर में सात, खगड़िया में छः, नवादा में नौ, रोहतास में पाँच, शेखपुरा में एक, शिवहर में आठ, सीतामढ़ी में सात और पश्चिमी चंपारण में सात कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं पटना सहित राज्य के तेईस जिलों में सौ से कम नए संक्रमित मिले हैं, जिसमें पटना में सतासी, अररिया में बत्तीस, बेगूसराय में चौंतीस, भागलपुर में चौबीस, दरभंगा में उनचास, पूर्वी चंपारण में बत्तीस, गया में चौबीस, गोपालगंज में उनचालीस, कटिहार में पचास, किशनगंज में चौवालीस, लखीसराय में तेरह, मधेपुरा में चौंतीस, मधुबनी में बावन, मुंगेर में उनतीस, मुजफ्फरपुर में पचास, नालंदा में बीस, पूर्णिया में अड़तालीस, सहरसा में बाईस, समस्तीपुर में चौदह, सारण में पच्चीस, सिवान में अठारह, सुपौल में छप्पन और वैशाली में तेईस नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। अगली बड़ी खबर, पटना एम्स में अब तक तेईस बच्चों पर हो चुका है कोरोना वैक्सीन का ट्रायल, माता पिता की मौजूदगी में टीका ले रहे हैं बच्चे। जी हां, एम्स पटना में अब तक तेईस बच्चों ने वैक्सीनेशन ट्रायल में भाग लिया है। इस ट्रायल में बच्चों के माता पिता भी मौजूद रहे हैं, जिन्होंने कोरोना को भगाने की सरकार की इस बड़ी मुहिम को सफल बनाने की ठान ली है। साथ ही आपको बता दें कि पटना में वैक्सीनेशन का कार्य एक बार फिर से तेज होता दिख रहा है। खासकर अठारह से चौवालीस आयु वर्ग का वैक्सीनेशन दोबारा से चालू होने के बाद वैक्सीन लेने वालों की संख्या में इजाफा दर्ज किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार के बारह जिलों के लिए अलर्ट जारी, मानसून ने असम में दिखाया असर। जी हां, दक्षिण पश्चिम मानसून रविवार को असम में दस्तक दे चुका है। उसके बंगाल की ओर मुड़ने के आसार है। उसके बाद बिहार एवं झारखंड में प्रवेश करेगा। प्रदेश में पश्चिमी हवाओं के कारण फिलहाल काफी गर्मी पड़ रही है। तेज धूप के साथ उमस परेशानी पैदा कर रही है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी संजय कुमार का कहना है कि सभी की नज़र मानसून पर टिकी है। अगले चौबीस घंटे में पता चल जाएगा कि मानसून कितने दिनों में बंगाल की ओर मुड़ रहा है। फिलहाल प्रदेश में पश्चिमी हवाओं के कारण काफी गर्मी का उमस है। ज्यादा नमी वाले क्षेत्रों में आंधी के साथ बारिश भी हो रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने मुख्य रूप से कटिहार, भागलपुर, बांका, मुंगेर, खगड़िया, जमुई, किशनगंज, पूर्णिया, अररिया, मधेपुरा, सहरसा और सुपौल में येलो अलर्ट जारी किया है।
अगली बड़ी खबर, बी पी एस सी का रिजल्ट हुआ जारी, ओम प्रकाश गुप्ता बने टॉपर। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने चौसठवीं का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है। इस बार चौदह सौ चौवन अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। ओम प्रकाश गुप्ता इस बार टॉपर बने हैं। आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर रिजल्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग की चौसठवीं प्रतियोगिता परीक्षा में इस बार चार लाख इकहत्तर हजार से अधिक उम्मीदवारों ने आवेदन किया था, जिसमें चौदह सौ चौवन छात्रों ने बाजी मारी है। गौरतलब है कि बी पी एस सी ने कुल चौदह सौ पैंसठ पदों के लिए आवेदन निकाला था, जिसमें कुल चार लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ इक्यासी कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। इनमें से प्रारंभिक परीक्षा में करीब तीन लाख अभ्यर्थियों ने एग्जाम दिया था, जिसमें लगभग उन्नीस हजार से ज़्यादा कैंडिडेट सफल हुए थे। आयोग की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा के लिए अठारह हजार पाँच सौ चौंतीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, लेकिन पंद्रह हजार आठ सौ के करीब अभ्यर्थी ही परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें से कुल सैंतीस सौ निन्यानवे अभ्यर्थी सफल हुए थे। इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद कुल चौदह सौ चौवन छात्रों का चयन किया गया है। अगली बड़ी खबर, बाबा रामदेव पर बिहार के पचास थानों में होगी एफ आई आर। एलोपैथ के खिलाफ भ्रम फैलाने वाले बयान पर I am ए का फैसला, एक एक कर हर एक थाने में दर्ज कराएंगे केस। जी हां, योग गुरु रामदेव के बयान के बाद शुरू हुई आयुर्वेद बनाम एलोपैथ की लड़ाई बिहार में भी जोर पकड़ रही है। बाबा रामदेव के खिलाफ डॉक्टरों में गुस्से के बाद अब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की बिहार यूनिट ने कार्रवाई की तैयारी कर ली है। पटना में हुई I am ए की बैठक में बाबा रामदेव के खिलाफ प्रदेश के पचास थानों में केस दर्ज कराने का फैसला लिया गया है। इसके लिए सभी ब्रांच के सदस्यों को तैयार किया गया है। I am ए के पूर्व प्रेसिडेंट डॉक्टर बिमल कारक का कहना है कि एक एक कर सभी थानों में एफ आई आर कराई जाएगी। अगली बड़ी खबर, नीट और जेईई मेंस को नहीं किया जाएगा रद्द, अगले हफ्ते तक जारी हो जाएगा परीक्षा का कार्यक्रम। जी हां, बारहवीं की सी बी एस ई बोर्ड परीक्षा रद्द होने के बाद सरकार के सामने अब नीट और जेईई मेंस जैसी प्रतियोगिता परीक्षा को भी रद्द करने का दबाव बढ़ने लगा है। हालांकि इन सब के बावजूद केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने साफ संकेत दिया है कि नीट और जेईई मेंस की परीक्षाएं रद्द नहीं होगी। कोरोना संक्रमण की स्थिति में और सुधार होने के बाद इन्हें तुरंत कराया जाएगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने इस बीच अगले हफ्ते तक नीट और जेईई मेंस से जुड़ी परीक्षा का कार्यक्रम जारी करने के भी संकेत दिए हैं। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्रालय और एन टी ए से जुड़े सूत्रों के अनुसार नीट और जेईई मेंस के संबंध में पी एम ओ से भी हरी झंडी मिल गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में दो दिन बाद हट सकता है लॉकडाउन, जाने क्या हो सकती है नई व्यवस्था। जी हां, बिहार में जल्द ही लोगों को लॉकडाउन से निजात मिल सकती है। आठ जून को बिहार में लगाए गए लॉकडाउन चार की समय सीमा खत्म हो रही है। माना जा रहा है कि इसके बाद नीतीश सरकार लॉकडाउन हटाने का फैसला कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसके लिए सी एम नीतीश कुमार ने प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों से कोरोना की स्थिति को लेकर फीडबैक लिया है। डी एम की रिपोर्ट के आधार पर ही अनलॉक करने की रणनीति बनाई जाएगी। सूत्रों के अनुसार आठ जून के बाद लॉकडाउन की अवधि बढ़ाना सही नहीं माना जा रहा है।
अगर अनलॉक होता है तो नीतीश सरकार सभी डी एम को सख्ती बरतने का भी अधिकार दे सकते हैं। इसके अनुसार जिलाधिकारी संक्रमण की स्थिति को देखते हुए अपने इलाके में सख्ती बरतते हुए धारा एक सौ चौवालीस के साथ लॉकडाउन जैसा नियम भी लागू कर सकते हैं। सूत्रों के अनुसार दूसरे प्रदेश की तरह बिहार में भी नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा। आठ जून को बिहार में लॉकडाउन हटेगा या नहीं, इसका फैसला सोमवार यानी आज हो जाएगा। और अंत की सबसे बड़ी खबर, बिहार में जल्द मिलेगी पावर कट की समस्या से राहत, अब ब्रेकडाउन होने पर भी नहीं जाएगी बिजली। जी हां, बिहार की जनता को अब बिजली जाने की समस्या से जल्द ही छुटकारा मिलने वाला है। विभाग अब बिजली की एक ऐसी रिंग यूनिट तैयार करने में लगी है जिससे अगर किसी भी सब स्टेशन में ब्रेकडाउन होता है तो उस इलाके में दूसरे से तुरंत बिजली पहुंच सके। इस प्लान को राजधानी पटना से लेकर पूरे राज्य में लागू करने के लिए पूरा खाका तैयार कर लिया गया है और सरकार ने भी इसके लिए मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि इस समस्या से निपटने के लिए बिजली कंपनियां ट्रांसमिशन लाइन का विकल्प तैयार करने का फैसला लिया है। इसके तैयार होने के बाद अगर किसी सब स्टेशन में तीस के वी के लाइन में कोई फॉल्ट आती है तो पूरे ग्रिड को बंद करने की जगह उस एरिया में दूसरे सब स्टेशन से बिजली दे दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्या बिहार में आठ जून के बाद लॉकडाउन को बढ़ाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।